हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Achievecapf CDS के यूट्यूब चैनल पे। हम इस चैनल पर एक नई सीरीज लेकर आ रहे हैं जहां पर हम Vision IAS के मंथली मैगजीन का डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि Vision IAS के मैगजीन में से, मंथली मैगजीन में से कौन से वो इंपॉर्टेंट TOPICS हैं जो हमें Paper 2 के लिए हेल्प करने वाले हैं। ठीक है, कहाँ से हम एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, कहाँ से हम फैक्ट एंड फिगर्स अपने नोट्स में मेंशन कर सकते हैं जिसका यूज हम अपने एसे में कर सकते हैं, जिससे क्या कर सके हम बहुत अच्छे मार्क्स गेन कर सके। ठीक है, तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि हमारे पास कंटेंट हो, और कंटेंट होगा कहाँ से, तो न्यूज़पेपर और मैगजीन से हमारे पास कंटेंट गैदर होगा, जिसका रिपीटेटिव रिवीजन और प्रैक्टिस से हम यूज करके आंसर अपने Paper 2 में हाई मार्क्स अचीव कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि आपके CAPF के exam में पेपर 1 और Paper 2 दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि दोनों के मार्क्स जुड़ते हैं आपके मेरिट के लिए। तो आपको ये इंश्योर करना होगा कि आप दोनों ही पेपर में बेस्ट परफॉर्म करें, ताकि आप एक अच्छा रैंक लाकर अपनी ड्रीम, अ, फोर्स क्या कर सके, सिक्योर कर सके। ठीक है, तो मैं अभी आपके सामने August 2024 का म-, Vision IAS का मंथली करंट अफेयर्स लेकर आया हूं, जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन से TOPICS हैं जो आपको पढ़ने चाहिए और कौन-कौन से TOPICS आपको छोड़ देने चाहिए। इससे क्या होगा, आप अपने टाइम को, अ, वाइजली यूटिलाइज कर पाएंगे और क्या कर सकेंगे, सही से आप अपने Paper 2 की तैयारी और फर्दर तैयारी को परस्यू कर पाएंगे। ठीक है, तो without wasting so much of time हम चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। ठीक है, तो ये है हमारा मेन Vision IAS का एक कंटेंट पेज, जहां पे सारे इंपॉर्टेंट TOPICS की एक लिस्ट दी गई है, जहां पे मैंने हाईलाइट कर रखा है कि आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने चाहिए इस मंथ से और कौन-कौन से टॉपिक नहीं पढ़ने चाहिए। मैं ये पूरी कोशिश करूंगा कि बहुत कॉन्साइज वे में आपके सामने सारे TOPICS लेकर आऊं, जिससे क्या हो आपके सामने कंटेंट फ्लडेड ना हो जाए और आपको बहुत ज्यादा कंटेंट ना हो जाए जिससे आप क्या ना कर सको, रिवाइज ना कर सको। इसलिए हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि बहुत, हम बहुत ही लेस क्वांटिटी में क्या कर सके, हाई आउटपुट अचीव कर पाए। हमारे इस चैनल का मेन मोटिव यही है कि आपको कैसे लेस क्वांटिटी में हाई आउटपुट अचीव कराया जा सके। तो इसी के थ्रू हम क्या करते हैं, हम देखते हैं इस TOPICS के कंटेंट को, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट TOPICS है। ओके, तो अगर हम पॉलिटी एंड गवर्नेंस, सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है पॉलिटी एंड गवर्नेंस, तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मुझे लगी, दो TOPICS जो आप देख सकते हैं, citizen participation towards good governance सबसे पहला, and second is the uniform civil code. See, citizen participation towards good governance, good governance क्या है ये सबको पता है कि एक कंट्री में हम, हमें अगर डेमोक्रेटिक कंट्री है जैसे इंडिया है, तो हमें इसको, इसका गवर्नेंस सिक्योर करना है, तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है हर किसी का पार्टिसिपेशन इक्वल अमाउंट में हो, जहाँ पे गवर्नमेंट जो है और वहाँ के सिटीजन दोनों क्या कर सके, इक्वली पार्टिसिपेट कर पाए, म्यूचुअली क्या कर सके, कोऑर्डिनेट कर पाए, तभी जाके एक डेमोक्रेटिक कंट्री सही से फंक्शन करती है। तो इस आर्टिकल में सिटीजन के पार्टिसिपेशन के बारे में बहुत कंसाइज वे में और बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस किया गया है कि कैसे गुड गवर्नेंस में, अ, सिटीजन का पार्टिसिपेशन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और जो सेकंड हमारा टॉपिक है uni-, uniform civil code, article 44 हम ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि डीपीएसपी है, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म सिविल कोड, ठीक है। इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से इसके पॉजिटिव और निगेटिव पॉइंट्स को डिस्कस किया गया है, कैसे हमारे कंट्री में कुछ स्टेट्स है लाइक गोवा एंड उत्तराखंड जो क्या कर रहे हैं, यूनिफॉर्म सिविल कोड को अपना रहे हैं, और इसके क्या प्रोज एंड कॉन्स है, हमें किस क्यों अपनाना चाहिए, क्यों नहीं अपनाना चाहिए, क्योंकि ये एक एवरग्रीन टॉपिक है। अगर आप देखो तो बहुत कुछ साल से ये बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है और हर साल ये एवरग्रीन ही रहता है, इसके चांसेस बहुत हाई रहते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है, आपको ये आर्ग्यूमेंट के रूप में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, इसको एज एन आर्ग्यूमेंट प्रिपेयर कर सकते हो, जहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अपने नोट्स में प्रोज लिखकर इसके चार पांच पॉइंट्स, अ, मेंशन कर सकते हो और चैलेंजेस लिखकर, ताकि जब आपके पास आर्ग्यूमेंट आए तो फॉर और अगेंस्ट में लिखने में आपको प्रॉब्लम ना हो। तो ये कुछ दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे इस यहाँ से। अब हम आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं हमारा नेक्स्ट सब टॉपिक है इंटरनेशनल रिलेशंस, ठीक है। इंटरनेशनल रिलेशंस में मेनली तीन, तीन टॉपिक है जो हमें मुझे इंपॉर्टेंट लगी। सबसे पहला है India and glo-, India and global south. Global south जैसे हमारा वर्ल्ड ज्योग्राफिकली टू हेमिस्फीयर में डिवाइडेड है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर। इस तरीके से हमारा वर्ल्ड, वर्ल्ड सोशली भी डिवाइडेड है, rich, rich, rich hemisphere and poor hemisphere, जिसको हम ब्रांडेड लाइन भी कहते हैं, ब्रांडेड लाइन, ब्रांडेड लाइन, ठीक है। तो इसके बारे में इसमें डिस्कस किया गया बहुत अच्छे तरीके से कि ग्लोबल साउथ क्या है और इंडिया का क्या इंपॉर्टेंस है, इंडिया कैसे अपनी, अ, इन्फ्लुएंस इंक्रीज कर सकता है, तो इंडिया कैसे अपने इन्फ्लुएंस को इंक्रीज कर सकता है ग्लोबल साउथ में, ओके। कैसे इंडिया ने, अ, पास्ट इंस्टांसेस पे अपने बहुत सारे इनिशिएटिव्स के थ्रू अफ्रीकन कंट्रीज हो गए, साउथ अमेरिकन कंट्रीज है, इन सब कंट्रीज को कोऑपरेट किया, हेल्प किया, लाइक अपने आइडिया वसुधैव कुटुंबकम को कैसे प्रीच किया, इन सब के बारे में डिस्कस किया गया। तो यहाँ से आपको बहुत अच्छा एक पेपर टू के लिए कंटेंट मिल जाएगा, फिलोसॉफिकल लेवल पे भी और इंटरनेशनल रिलेशंस के भी लेवल पे, क्योंकि हमें पता है इंटरनेशनल रिलेशंस कितना इंपॉर्टेंट है। अगर एसए की बात की जाए, पेपर टू की बात की जाए, तो आप एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इंटरनेशनल रिलेशंस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है ten years of India act east policy, ठीक है। पहले हम लुक ईस्ट पॉलिसी फॉलो करते थे, ठीक है, लुक ईस्ट पॉलिसी। फिर मोदी गवर्नमेंट, जब प्रेजेंट गवर्नमेंट बीजेपी गवर्नमेंट आई तो इसने क्या किया, चेंज कर दिया, एक्ट ईस्ट पॉलिसी कर दिया इस चीज को, ठीक है। तो एक्ट, एक्ट ईस्ट पॉलिसी और लुक ईस्ट पॉलिसी में क्या डिफरेंस है, इस लेक्चर, इस आर्टिकल में ये चीज डिस्कस किया गया है कि एक्ट ईस्ट पॉलिसी किस तरीके से डिफरेंट है लुक ईस्ट पॉलिसी से, और कैसे इसका होराइजन काफी ज्यादा बड़ा है कंपेयर टू लुक ईस्ट पॉलिसी, जहां पे हम बहुत ही, अ, ईस्टर्न कंट्रीज पे फोकस थे, बहुत ही कंसाइज में, बहुत ही लिमिटेड एरिया पे फोकस करते थे। वही act east policy total Indo Pacific region को कवर करता है। तो ये टॉपिक उस तरीके से इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें पता है कि ईस्टर्न, अ, जो south Asian, south east Asian countries है, आसियान है, ये हमारे लिए किस तरीके से कितना इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज हो गए या फिर इंडो पैसिफिक रीजन में एक, अ, पीस मेंटेन करना कितना इंपॉर्टेंट है, उस हिसाब से इंडिया एक्ट ईस्ट पॉलिसी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हमारे इंटरनेशनल रिलेशन या फिर हमारे जो नेश-, हमारे कंट्री का रिलेशन है साउथ एशियन कंट्रीज से, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज से मेंटेन करने में। Okay, coming to next topic, South China Sea tensions and international trade. हमें पता है साउथ चाइना सी का क्या ही इंपॉर्टेंस है, बहुत ज्यादा ये एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक लोकेशन है साउथ चाइना सी, जो एक बहुत ही कॉन्टे-, कंटेंशन में रहता है between different countries like Philippines, Japan, South China का जो रीजन है वो उसको चाइना भी क्लेम करता है। तो ये सारे ये एरियाज का क्या टेंशन है ये हमें पता है, ठीक है। और ये इंटरनेशनल ट्रेड में कैसे बड़ा एक बड़ा रोल प्ले करता है ये भी पता है। तो इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन किया गया है इस टॉपिक में, इस पर आप थोड़ा सा पढ़ सकते हो और नोट्स बना सकते हैं, क्योंकि पता है इंडिया भी इस टाइम पे इंडो पैसिफिक रीजन पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहा है। क्वाड हो गया और ये सारी चीजें, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के साथ हमारा डिप्लोमेटिक रिलेशन बहुत ज्यादा अच्छा हो रहा है। अभी रिसेंट टाइम पे इंडिया ने फिलीपींस को ब्रह्मोस भी एक्सपोर्ट किया। तो इस तरीके से जो साउथ ईस्ट एशियन रीजन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इस वजह से साउथ चाइना सी भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके से आप ये चीज पे भी फोकस कर सकते हैं। नेक्स्ट, हाँ, और एक और चीज, अगर आप चाहते हो कि मैं apart from only giving the important topics आपके लिए इन सब चीजों पे एक डिटेल्ड लेक्चर लेकर आऊं, आपको डिटेल में ये चीज बताऊं कि आपको उन इन सारे टॉपिक्स में से भी क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, क्या मेन डेटा है जो आपको अपने नोट्स में मेंशन करके रिवाइज करना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए, तो आप कमेंट में डिटेल डिस्कशन कमेंट कर दो। नीचे आप डिटेल्ड डिस्कशन ये चीज आप लिख दो, ठीक है, ताकि मुझे पता चले कि आप में से कितने लोग इंटरेस्टेड हो इस Vision IAS के मंथली करंट अफेयर्स के डिटेल डिस्कशन में, और मैं फर्दर आगे चल के आपके लिए डिस्कशन लेकर आऊँ। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इकोनॉमी सेक्शन पे आते हैं। तो इकोनॉमिक सेक्शन में सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा new schemes for agriculture sector, जहां पे डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन के बारे में डिस्कस किया गया। अब ये क्या है, हमें पता है कि इंडिया जो है एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री है, ठीक है, तो इसका डिजिटलाइजेशन करना कितना इंपॉर्टेंट है, हम इस चीज पे यहाँ पे डिस्कस किया गया है कि किस तरीके से तरीके से एग्रीकल्चर सेक्टर में डिजिटलाइजेशन करके हम क्या कर सकते हैं, इसको इको फ्रेंडली बना सकते हैं, क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर प्रमोट कर सकते हैं, और सस्टेनेबल एग्रीकल्चर क्या सस्टेनेबल फार्मिंग को भी हम क्या कर सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं। इसमें सेकेंड टॉपिक है हमारा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। अभी रिसेंटली प्रेजेंट गवर्नमेंट जो है स्टार्टअप इकोसिस्टम को बहुत ज्यादा प्रमोट कर रही है, और अलॉन्ग विद दैट एमएसएमईज जो रूरल एरिया में है उनको भी प्रमोट करने पे गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा अटेंशन है। तो उससे रिलेटेड ये स्कीम है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, जहाँ पे फीमेल को लोन प्रोवाइड किया जाता है एक स्टार्टअप इको स्टार्टअप बिल्ड करने के लिए। तो इस पे डिटेल डिस्कशन यहाँ पे एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा गया, जहाँ से आप कुछ इंपॉर्टेंट डेटा वहां से कोट कर सकते हैं अपने आंसर राइटिंग में, और वहां से आप नोट्स भी बना सकते हैं। और कुछ और भी स्कीम्स वहां वहां पे डिस्कस की गई है, जहाँ पे अगर आप फ्यूचर में अगर आप एग्री होते हो, अगर आप इंटरेस्ट शो करते हो, तो इसको मैं डिटेल में आपके सामने और प्रेजेंट करूंगा इस मंथली मैगजीन को भी, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आप क्रिएटिव इकोनॉमी के बारे में पढ़ सकते हो। ये एक न्यू न्यू आइडिया है जिसका आप आंसर राइटिंग में मेंशन कर सकते हो। जैसे जब हम आंसर में बहुत रियल लाइफ एग्जाम्पल्स मेंशन करते हैं तो हमारा आंसर बहुत ज्यादा ऑथेंटिक लगता है और एक थोड़ा उसमें रियलिटी भी आती है, ठीक है। तो जहां से बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि आप हाई मार्क्स गेन कर सकते हो। तो वो सारी चीजें कंटेंट आप कहाँ से लाओगे, तो यही मंथली मैगजीन्स हो गए, न्यूज़पेपर के एडिटोरियल्स हो गए, जहां से आपको एक आइडिया बेसिक सा लगता है, ठीक है। तो ये क्रिएटिव इकोनॉमी उसी टाइप का एक कॉन्सेप्ट है जहाँ पे एक ऐसा इकोनॉमिक इकोसिस्टम बिल्ड करना है जो क्लाइमेट रेजिलिएंट हो, क्लाइमेट चेंज को सपोर्ट करे, सस्टेनेबल हो, ठीक है, जहाँ पे वहाँ के सिटीजन्स भी प्रॉपर इंगेजमेंट कर पाए इकोनॉमिक एक्टिविटीज में फाइनेंशियल इंक्लूजन इंश्योर हो पाए, इन सब चीज़ों के बारे में इसमें बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस किया गया है। Okay, further moving on to the next topic, ये सिक्योरिटी। सिक्योरिटी में जब आते हैं तो इंडिया जो है न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन का इसका 25 इयर्स हो चुका है, 25 years of India nuclear doctrine, तो इसके बारे में ये चीज़ डिस्कस की गई है। वैसे डायरेक्टली ये चीज़ तो बहुत डायरेक्ट आपको Paper 2 में डायरेक्ट क्वेश्चंस तो नहीं आने के चांसेस है, पर डिफेंस सेक्टर जो है हमारा उसमें ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अगर आपको इसके बारे में आइडिया होगा तो आप आंसर राइटिंग में कहीं ना कहीं मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सी टी बी टी के बारे में डिस्कस किया गया है, N P T non proliferation treaty के बारे में डिस्कस किया गया है, तो इन सब के बारे में आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए, ठीक है। अब इन्वायरमेंट पे आते हैं तो सबसे पहला रिन्यूएबल एनर्जी इन इंडिया। अब सबको पता है कि रिन्यूएबल एनर्जी का रोल क्या है आज के टाइम पे, जहाँ पे हम क्लाइमेट चेंज के बहुत ही एडवर्स इफेक्ट को देख रहे हैं, वहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी पे ही हम बहुत ज़्यादा शिफ्ट कर रहे हैं। तो उस पर ये चीज़ आपका आर्टिकल है जिसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। फिर नेक्स्ट आर्टिकल हमारा इंपॉर्टेंट है सी लेवल राइज पे। सी लेवल राइज कर रहा है तो कैसे हमारा ब्लू इकोनॉमी हार्म हो रहा है और जो, अ, मरीन इकोसिस्टम है उसको कैसे, अ, जो, जो भी इसके, अ, एडवर्स इफेक्ट है उसको ये चीज डील करना पड़ रहा है सी लेवल राइज के कारण, और क्या-क्या रीजन है सी लेवल राइज के, इन सब के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक हमारा है रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अभी प्रेजेंट टाइम में इंडिया में बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट भी है, प्रिवेलेंट भी है। ओके, रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट अब ये है क्या, हमें रिवर्स को लिंक करना चाहिए जहां, जिससे क्या होगा, जो, अ, वाटर सरप्लस रीजन है वहां से हम वाटर को चैनलाइज करके क्या कर सके, वाटर डिफिशिएंट रीजन में क्या कर सके, वाटर प्रोवाइड करा सके। अभी जैसा कि हमने देखा बहुत सारे जो हमारे मेजर मेट्रोपॉलिटन सिटीज थे लाइक बेंगलुरु, इन सब में वाटर की क्राइसिस बहुत ज्यादा लेवल पे हुई थी हीट वेव के टाइम पे, समर सीजन के टाइम पे, और बहुत सारे ऐसे इंडिया के रीजन है जहाँ पे वाटर बहुत ज्यादा सरप्लस में अवेलेबल है और बहुत सारे ऐसे रीजन है जहाँ पे वाटर की बहुत ज्यादा स्कार्सिटी है। तो रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, वाटर को चैनलाइज कर सकते हैं ताकि सस्टेनेबली हम वाटर हर रीजन में यूनिफॉर्मली पहुंचा सके। इस पे ये आर्टिकल है जहाँ पे इंपॉर्टेंट रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में भी डिस्कस किया गया, जो अभी हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के काम कर रहे हैं जिसपे, इन सब के बारे में भी यहाँ पे डिस्कस किया गया है। ओके, यहाँ पे एक छोटा सा टॉपिक आप देख सकते हो, मैंने हाईलाइट किया क्लाइमेट फाइनेंस एक्शन फंड, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, पर ये जैसे रिसेंटली अभी अजरबैजान ने ये फंड क्रिएट किया है, क्लाइमेट फाइनेंस एक्शन फंड, अपने नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस के अंडर, जिससे क्या होगा क्लाइमेट से रिलेटेड वहां पे वो फंड रेज किया जाएगा, ठीक है। तो अब अगर कोई भी आर्टिकल या फिर एसे आता है आपके exam में क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, तो ये एक, अ, वर्ल्ड लेवल पे, अगर ग्लोबल लेवल पे कुछ स्टेप्स के बारे में जा-, जानकारी देनी हो, एग्जाम्पल प्रेजेंट करना हो, तो आप इसका एक एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो इसको एज एन एग्जाम्पल आप अपने नोट्स में मेंशन कर सकते हैं। Okay, now moving on to the next topic, social issue, ठीक है। अब सोशल इश्यूज में हमारे पास कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस मंथ के, हम वो देखते हैं। सबसे पहला safety of health care professionals. हमें पता है जो अभी कोलकाता में इंसिडेंट हुआ आरजी कर मेडिकल हॉस्पिटल में, उससे रिलेटेड ये टॉपिक आया जहाँ पे हम कैसे हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स की सिक्योरिटी एंड सेफ्टी इंश्योर कर सकते हैं।
यहाँ से आप दो टॉपिक पे अपने प्रिपेयर कर सकते हो नोट्स, जो कि सबसे पहला है हेल्थ केयर प्रोफेशनल की सेफ्टी और सेकंड है वुमेन सेफ्टी, जो कि बहुत, जो कि बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बन के आता है आपके Paper 2 के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। नेक्स्ट है mental health of the students. जैसे कि अभी रिसेंट हमने देखा करोल बाग रीजन में जो दिल्ली का है, जहाँ पे टेनेंट एक्टिविटीज के कारण 2-3 स्टूडेंट्स ने सुसाइड कमिट किया, और हमारे कोटा जैसे एरियाज में, कोटा में भी बहुत फ्रीक्वेंट लेवल पे सुसाइड्स आते रहते हैं, सुसाइड के न्यूज हम सुनते रहते हैं, इंसिडेंट्स बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट है वहाँ पे। और अपार्ट फ्रॉम दैट जो प्रेजेंट डे सिनेरियो है जहाँ पे हमारा बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल इंटरेक्शन है, इसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या है लोनली फील कर रहे हैं और मेंटल हेल्थ इश्यूज बहुत ज़्यादा लेवल पे बढ़ते जा रहे हैं, रिपोर्ट हो रहे हैं। उससे रिलेटेड यहाँ पे ये एक आपका आर्टिकल है जिसपे आप, जिसको आप पढ़ सकते हो, जो आपके Paper 2 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अ, है। ओके, ये दो इंपॉर्टेंट टॉपिक थे आपके सोशल इश्यूज से, ठीक है। Coming on to the next, science and technology. यहाँ पे एक टॉपिक जो बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगा, बायो ई थ्री पॉलिसी जो गवर्नमेंट की नई आई है, इसका मतलब है biotechnology for economy, environment and employment, जो कि नाम से क्लियर होता है बायोटेक्नोलॉजी हमें प्रमोट करना है और उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करनी है। किस चीज के लिए? इकोनॉमी के लिए, इन्वायरमेंट के लिए और एम्प्लॉयमेंट के लिए, जिसका डि-, डि-, जिसका डिटेल डिस्कशन क्या किया गया इस टॉपिक में, इस आर्टिकल में यहाँ पे किया गया है। ओके, अब यहाँ पे कल्चर सेक्शन में आपके लिए कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं लगा Paper 2 के लिए, एथिक्स सेक्शन में भी कुछ भी नहीं लगा। अब यहाँ पे आते हैं स्कीम्स इन न्यूज। तो यहाँ पे दो स्कीम्स है जिसको आपको आई थिंक प्रिपेयर कर लेना चाहिए, क्योंकि ये सारी स्कीम्स को क्या कर सकते हैं हम अपने आंसर राइटिंग में फ्रीक्वेंटली मेंशन कर सकते हैं, जिससे हमारे आंसर राइटिंग में ऑथेंटिसिटी बहुत ज्यादा मेंटेन रहेगी, ठीक है। तो सबसे पहला स्कीम यहाँ पे AgriSure, agri fund for startup and rural enterprises scheme. जैसे हमने पहले देखा था गवर्नमेंट, पिछले सेक्शन में हमने देखा है गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर के ऊपर फोकस करने के लिए डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन लाया, ठीक है। अब वहाँ पे स्टार्टअप हमें प्रमोट करना है, रूरल एरियाज में एग्रीकल्चर प्रमोट करना है, जहाँ पे मॉनेटरी सपोर्ट भी प्रोवाइड करना है। इन सबसे रिलेटेड गवर्नमेंट ने एक स्कीम निकाली है जिसका नाम है एग्रीश्योर। इसके बारे में वहाँ पे आपके इस सेक्शन में दिया गया है, तो आप Vision IAS की अगस्त की मंथली मैगजीन पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये चीज़ आपको डिटेल में मिल जाएगी। और उसके बाद एक और स्कीम है जिसको आप प्रिपेयर कर लें, जिसका नाम है पीएम कुसुम। ये दो स्कीम्स है इस मंथ की। तो इसी के साथ इस मंथ में यही कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे जिसको आपको प्रिपेयर कर लेना चाहिए अपने Paper 2 के पर्सपेक्टिव से, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके लिए। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए इन सारे टॉपिक्स के ऊपर डिटेल डिस्कशन लेकर आऊँ, ओके, तो आप कमेंट में बताओ, आप कमेंट करो डिटेल डिस्कशन, जिससे मुझे ये पता चल सके कि आप लोग, आप में से कितने लोग इंटरेस्टेड हो Vision IAS के मंथली मैगजीन के ऊपर डिटेल डिस्कशन के, के लिए, जहाँ पे हम बहुत ही कॉन्साइज वे में बहुत ही लिमिटेड टॉपिक्स को डिस्कस, डिस्कस करेंगे, बहुत ही लिमिटेड टॉपिक्स डील करेंगे और क्या कर सकेंगे, हम अपने Paper 2 को एनहेंस कर सकेंगे। इससे क्या होगा, हमारे Paper 2 के लिए con-, कंटेंट बहुत ज़्यादा रेडी हो जाएगा, बहुत अच्छा कंटेंट रेडी हो जाएगा। और हाँ, सिर्फ कंटेंट रेडी करने से ही हमारे Paper 2 बहुत अच्छा नहीं हो जाएगा, उसके साथ आपको एक और चीज़ पे फोकस करना पड़ेगा, प्रैक्टिस।
जो भी topics आप प्रिपेयर कर रहे हैं, जो भी डेटा, जो भी फैक्ट्स आप अपने नोट्स में मेंशन कर रहे हैं, आप उसको रिवाइज करो। सेम डे आप आंसर राइटिंग करो और उसको आंसर राइटिंग में यूज करो। टेक्निक्स ऐसे दिमाग में ब्रेन स्टॉर्मिंग करो कि उस चीज को आप कैसे अपने आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हो। ये सारी चीजें, क्योंकि अभी आपके पास बहुत टाइम है, बहुत टाइम तो नहीं है पर प्रैक्टिस के लिए इनफ टाइम है। अभी इतना टाइम है कि आप यहाँ से भी अगर प्रिपेयर करो तो आपके पास बहुत टाइम है, जिससे आप क्या कर सकते हो, बहुत अच्छा अपने Paper 2 कर सकते हो अलॉन्ग विद पेपर 1। और जब पेपर 1 Paper 2 मिलकर आपका दोनों बढ़िया रहेगा तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। जिससे क्या होगा, जब आप पेपर, पेपर क्लियर करोगे तो आपको ये नहीं सोचना पड़ेगा कि मैं मेरिट में आऊंगा या नहीं आऊंगा। आप सिक्योर होकर बैठोगे और आगे की प्रोसेस के लिए प्रिपरेशन करोगे अपनी, जो कि फिजिकल, मेडिकल और आपका इंटरव्यू है, ठीक है। तो आपको अभी से ही इस तरीके की प्रिपरेशन करनी चाहिए, ठीक है। बाकी रेस्ट आप कमेंट सेक्शन में बताओ ये सीरीज आपको कैसी लग रही है, आगे हमें इसमें क्या है और ऐड कर, ऐड ऑन करना चाहिए, ठीक है। आप अपने व्यूज प्रेजेंट करो। टिल देन, जय हिंद, थैंक यू सो मच।